हेलो दोस्तों, नमस्कार। Devyam IAS टीम की तरफ से मेरा नाम है Akash Srivastava. तारीख है चार नवंबर 2022 और हम बात कर रहे हैं The Hindu के डेली एडिटोरियल एनालिसिस को आसान भाषा में समझने की। इसका फ्री pdf और दूसरे वैलिडेट मटेरियल आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आगे बढ़ने से पहले चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे क्वालिटी कंटेंट हम आप तक लाते रहें। आज के सेशन में The Hindu के दो एडिटोरियल आर्टिकल को डिस्कस किया जाएगा। आज का पहला एडिटोरियल आर्टिकल रहेगा the right and the worse, और दूसरे एडिटोरियल आर्टिकल में बात होगी Vanuatu's big play does little to arrest climate change. One by one दोनों ही एडिटोरियल आर्टिकल के क्रक्स को आसान भाषा में समझने का प्रयास करेंगे। इसमें जो भी हिंदी अनुवाद है उसके लिए गूगल ट्रांसलेशन का इस्तेमाल हुआ है। ऐसे में शब्दार्थ और भावार्थ की भिन्नता को कमेंट बॉक्स में जरूर इंगित कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को। पहला article the right and worse, सही और बदतर। देखिए अब ये थोड़ा सा गूगल ट्रांसलेशन की सीमाएं हैं, इनको समझना होगा। राइट का शाब्दिक अर्थ तो सही होता है, पर आर्टिकल के हिसाब से चलेंगे तो यहाँ पर राइट का मतलब दक्षिणपंथी से लिया गया है। मैं यहाँ पर शॉर्ट में लिख देता हूँ, दक्षिण पंथ अथवा दक्षिणपंथी विचारधारा। Israel's leader must look for a solution to the Palestinian question. Israel के नेताओं को फिलिस्तीनी सवाल का समाधान ढूंढना चाहिए। आर्टिकल में बात हो रही जिस तरीके से अभी बेंजामिन नेतन्याहू जो सत्ता से सत्रह महीने बाहर रहते हैं, इनकी लिकुड पार्टी इजराइल के पॉलिटिक्स में कमबैक करती है। और चूंकि ये एडिटोरियल आर्टिकल पहले का लिखा गया तो यहाँ पर दिखाया जा रहा है कि ये जीत के काफ़ी नज़दीक है। हालांकि जो इजराइल है वहाँ के इलेक्शन कमीशन द्वारा ऑलरेडी ये बता दिया गया है कि ये जीत चुके हैं। और चूंकि Knesset जो वहाँ की पार्लियामेंट है उसको Knesset कहते हैं, 120 सदस्यीय ये पार्लियामेंट रहती है और इसमें मेजॉरिटी लगभग बासठ प्लस जो सीट है इनकी झोली में आ चुकी है। बात हो रही है जिस तरीके से yair lapid जो अंतरिम प्रधानमंत्री अभी इजराइल में थे, इन्होंने पिछले साल प्रयास किया था कई जो अपोजिट विचारधारा वाले लोग हैं उनको एक साथ लाने में, जिनमें कि दक्षिणपंथी विचारधारा के लोग थे, मध्यमार्गी थे, वामपंथी थे और साथ-साथ में जो अरब विचारधारा के लोग थे, इन सबको एक साथ लाने का प्रयास किया था। हालांकि कमजोर गठबंधन साल भर के भीतर ही ध्वस्त हो जाता है। बेंजामिन नेतन्याहू की बात करें तो इजराइल के इतिहास में सबसे लंबे समय तक सत्ता में प्रधानमंत्री के तौर पर बने रहने का रिकॉर्ड भी इन्हीं के नाम दर्ज है और इस बार की जीत से ये एक और इतिहास इजराइल, इजराइल में लिख दिए हैं। अब आगे ये बात कही जा रही है जिस तरीके से चूँकि बेंजामिन नेतन्याहू ये बाहर भी हुए थे, इन पर करप्शन के चार्जेस लगे थे और जब ये सत्ता से बाहर होते हैं उसके बाद का जो समय रहता है ये अपनी पार्टी की विचारधाराओं को और ज़्यादा मजबूत करने का प्रयास करते हैं। साथ ही साथ में जो कमज़ोर कोएलिशन की गवर्नमेंट जो yair lapid जी द्वारा बनाई जाती है उस पर ये काफ़ी आक्रामक भी रहते हैं और अपने कैंपेन में ये बार-बार इस बात का वादा करते हैं यदि ये सत्ता में लौटते हैं तो इसराइल को फिर से एक मजबूत राष्ट्र के रूप में वापस लेकर आएंगे, जो कि इसराइल की एक छवि बनी हुई है। किंतु इनके वापसी से कई सवाल भी खड़े उठ गए हैं। जिस तरीके से जो इजराइल है उसमें क्षेत्रीय शांति और सामाजिक स्थिरता क्या ये बनी रहेगी? आगे जब बात होती है फिलिस्तीन के सवाल का, फिलिस्तीन के स्थायी जवाब ढूंढने का, तब इस पे काफ़ी सशंकित हुआ जा सकता है, क्योंकि स्वयं बेंजामिन नेतन्याहू ने एक बार कहा था कि जब तक ये हैं इनके सामने फिलिस्तीन कभी भी एक राज्य के रूप में नहीं बन पाएगा। और इनकी छवि काफ़ी कट्टरपंथी दक्षिणपंथी विचारधारा में गिनी जाती है। कई बार ईरान जैसे देश द्वारा भी इन पर काफ़ी आरोप लगाया जाता है कि बेंजामिन नेतन्याहू जब सत्ता में रहते हैं तो इनके अंडर जो ईरान की एजेंसी है मोसाद, उसके द्वारा कई सारे ऑपरेशन किए जाते हैं जिसमें इसराइल की धरती पर कई अटैक शामिल होते हैं। बेन गिविर का आगे जिक्र हो रहा है जो कि इस बार सत्ता में आ रहे हैं कोएलिशन में इनके साथ में। बेसिकली बेन गिविर 2007 में इन पर जो रेसिज्म है उसके तहत मामला भी चलता है। इसके अलावा ये आतंकी संगठन का भी बैकिंग करते हुए पाए जाते हैं। बेसिकली जब बात आती है फिलिस्तीन को डिसरप्ट करने की, वहां पर अस्थिरता फैलाने की, तो इस हद तक भी ये जाते हैं। और ऐसी विचारधारा के लोग जब सत्ता के केंद्र में आते हैं तो निश्चित तौर पर बहुत से लोगों के सामने एक स्वाभाविक प्रश्न उठ खड़ा होता है कि क्या जब लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट की बात होगी तो इसराइल के भीतर लगातार जो हिंसा बढ़ती हुई देखी जा रही है, विशेष तौर पर जो अधिग्रहित जमीन है फिलिस्तीन से जो अधिग्रहित की गई है, ऐसे जगहों पर जो हिंसा का बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है, सामाजिक विखंडन लगातार बढ़ता हुआ दिखता जा रहा है, क्या आने वाले समय में उस पर लगाम लगेगी अथवा सत्ता में लौटने के बाद बेंजामिन नेतन्याहू और ज्यादा कड़ी प्रतिक्रिया दिखाएंगे? इन सवालों का जवाब समय देगा। देखना दिलचस्प होगा आगे क्या होता है।
अगले आर्टिकल की अब हम बात करेंगे। अगला आर्टिकल है Vanuatu's big plea does little to arrest climate change. Vanuatu की बड़ी दलील जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए बहुत कम प्रयास है। आर्टिकल में बात हो रही जिस तरीके से अभी शर्म एल शेख मिस्र में अगली COP27 की मीटिंग होने वाली है, क्लाइमेट चेंज का डिस्कशन इसमें होगा। ऐसे समय पे जब आज दुनिया का ज़्यादा ध्यान रशिया यूक्रेन जो संकट है उसकी तरफ घिरा हुआ है, इसकी वजह से दुनिया में जो ऊर्जा संकट है वो और ज़्यादा गहराता जा रहा है। और ऐसे में क्या जो लोग हैं दुनिया के, जो शीर्ष इच्छा शक्ति है, वो जब इमिशन को कम करने की बात आएगी क्या उतनी ही तत्परता अब दिखा पाएंगे? कई सारे सवाल उठ खड़े हुए हैं। इन सब के बीच में अभी कुछ समय पहले वनातु, जो कि पैसिफिक आइलैंड का एक, जब पैसिफिक ओशन का एक छोटा सा आइलैंड नेशन है प्रशांत महासागर में, इसके द्वारा संयुक्त राष्ट्र महासभा में एक दलील उठाई जाती है इनके राष्ट्रपति के द्वारा कि बेसिकली एक संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा एक प्रस्ताव लाना चाहिए जिससे कि अंतर्राष्ट्रीय तौर पर वैश्विक स्तर पर जो जीवाश्म ईंधन होता है उसके उपयोग पर प्रतिबंध लगाने वाली सार्वभौमिक अप्रसार संधि और ग्लोबल प्रोलिफरेशन ट्रिटी, इसको लाया जाए। बेसिकली इनका ये कहना था कि जो जीवाश्म ईंधन होते हैं, स्पेशली कोल की बात कही जाती है, तो उस पर बैन लगा दिया जाए। इवन टोटल जो फॉसिल फ्यूल है इस्तेमाल होता है, चाहे वो पेट्रोलियम के माध्यम से हो, कोल के माध्यम से हो, दूसरे तरीके से सब पे बैन लग जाना चाहिए, क्योंकि इनके नज़रिए से ये काफ़ी सही भी है, क्योंकि दुनिया जलवायु संकट से लड़ती रहेगी, पर वनुआतु जो आइलैंड है छोटा सा प्रशांत महासागर में, इसका अस्तित्व ही खत्म हो जाएगा। और ऐसे में जब वनुआतु की बात आती है तो अधिक स्वयं वेदना के साथ यूएन जैसे प्लेटफॉर्म पे इनकी बात सुनी भी जाती है। और आगे अब ये बात हो रही जिस तरीके से अभी हाल में ही कोलकाता के मेयर द्वारा भी वनुआतु के प्रति संवेदना दिखाई गई है, चूंकि कोलकाता की जब बात आ रही है, भारत में जो कोल प्रोड्यूसिंग स्टेट है उसमें कोलकाता का विशेष स्थान आता है, largest producer, one of the largest coal producing state है भारत का। और अब चूंकि जिस तरीके से पिछले साल जब ग्लासगो क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस होता है COP26 का, तो वहां पर भी वनुआतु ने ऐसी बात उठाई थी और उसके ही प्रभाव में आकर कोयले को फेज आउट करने की बात वहाँ पर उठ गई थी कि कोयले को फेज आउट कर दिया जाएगा। भारत जैसे देश द्वारा इसकी काफ़ी बड़े स्तर पर अपना विरोध दर्ज कराया जाता है, जिसमें आगे चलकर इस शब्द को फेज आउट से फेज डाउन कर दिया जाता है। अब देखिए दोनों शब्दों से कितना फर्क पड़ जाता है। फेज आउट का है कि जो भी कोयले का इस्तेमाल हो रहा है वो आज जितना इस्तेमाल हो रहा है कुछ समय बाद प्रयास ये होगा कि बिल्कुल शून्य, उसको बिल्कुल खत्म कर दिया जाए। जबकि फेज डाउन का क्या है कि आज जो इस्तेमाल हो रहा है कुछ समय बाद प्रयास ये होगा कि जितना आज कोयले का इस्तेमाल, कोयले का दोहन हो रहा है उससे इसको रिड्यूस होगा, आने वाले समय में कम कर दिया जाएगा। चूंकि भारत के अपने तर्क हैं, भारत का कहना है कि हमारा जो आज भी कोल पे हमारी जो निर्भरता बहुत ज़्यादा है, विशेष तौर पर जब पावर सेक्टर की हम बात करते हैं। और इन सब के अलावा आगे ये भी बात हो रही है कि जब क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस में किसी समझौते को लागू होने की बात होती है, चूंकि यहाँ पर अगर लागू होगा तो लीगल ऑब्लिगेशन भी हो जाएगा, इसलिए यहाँ पर भारत जैसे देश समझौते में शामिल होने से कई बार बचते भी हैं। जब बात आती है यूएन प्लेटफॉर्म पे तो चूंकि वहाँ पर लीगल बैकिंग नहीं होगी और इवन अगर कोई समझौता वहाँ पर लागू होता है तो बहुत सारे साथ में फिनेंशियल और टेक्निकल हेल्प भी मिलेगा, जो कि कोप सम्मेलन में यदि ऐसा होता है तो वो चीज़ नहीं होगा। इसीलिए भारत पीछे हटता है ऐसे समझौतों में आगे बढ़ने से। इन सब के अलावा आगे बात आर्टिकल में ये कही जा रही है कि दुनिया भर में अब जिस तरीके से अभी कुछ समय पहले यूनाइटेड नेशन में ऐसे ही प्रस्ताव लाने का प्रयास किया गया था, जिसका जो ग्लोबल साउथ कंट्रीज है, ग्लोबल साउथ कंट्री की बात करें तो पूरे जो ग्लोब में यहाँ पर इकोनॉमिक सामाजिक आधार पर माने जाते हैं, जो पिछड़े हुए देश है, जो डेवलपिंग कंट्री है वो है। इनकी पोजीशन से नहीं मतलब है, क्योंकि ग्लोबल साउथ में अगर पोजीशन से देखें तो ऑस्ट्रेलिया जैसा देश भी साउथ में दिखेगा, बट न्यूजीलैंड दिखेगा, पर ये ग्लोबल साउथ कंट्रीज में नहीं आते हैं और इनके अपने तर्क भी वैलिड हैं। किंतु आर्टिकल में ये बात कही जा रही है कि कोयले को अगर फेज डाउन भी कर दिया जाए तो इससे भी जो ग्लोबल एमिशन है वो पूरी तरीके से नहीं रुकेगा, क्योंकि बहुत से देशों में, भारत की बात किया जाए, ऐसे देशों में कोयला आज भी प्राइमरी एनर्जी सप्लाई बना हुआ है। और ऐसे में ये बात भी उठाई जा रही है जिस तरीके से जब ग्लोबल एमिशन में बढ़ोतरी की बात आती है तो विशेष तौर पर जो डेवलप्ड कंट्री है वहाँ पर जो एक लेविश लाइफ स्टाइल बन चुकी है, जिस तरीके से जो कंज्यूमर वहाँ पर है वो अपने सुविधाओं के हिसाब से अधिक से अधिक, चाहे एसी चलाने की बात हो, गाड़ियों में घूमने की बात हो, दूसरे संसाधन, इवन अभी सर्दी आएंगी तो घरों को गर्म रखने में भी एनर्जीज का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होगा, तो विशेष तौर पर उनकी भी काफ़ी बड़ी जिम्मेदारी बन जाती है।
और अब आगे ये बात कही जा रही है, अगर कोयले का इस्तेमाल को कम कर दिया जाए तो क्लाइमेट चेंज को तो ये बहुत ज़्यादा फर्क नहीं डालेगा, किंतु दुनिया भर के जो डेवलपिंग इकोनॉमी है वहाँ पर एक एनर्जी इनसिक्योरिटी ज़रूर खड़ी हो जाएगी। और ऐसे में ज़रूरत है ऐसे समाधान को ढूँढने का जो कि सस्टेनेबल हो, जस्ट हो और इक्विटेबल हो, सभी के लिए बराबरी लेकर आए। और इसमें इस बात पर भी जोर देना होगा कि जब बात आती है कि ऊर्जा तक पहुंच की बात, तो ये सभी के लिए बराबर होना चाहिए। और ऐसे में कई बार ये भी आगे बात आती है कि जो डेवलप्ड इकोनॉमी है उनके पास संसाधन है, टेक्नोलॉजी है और वो कैपेबल हैं, जो ऊर्जा के वैकल्पिक स्रोत हैं उन तक उनकी पहुंच सुगम है, जबकि इस मामले में जो डेवलपिंग नेशन है वो पंगु सिद्ध होते हैं। और यदि भविष्य में हरित ऊर्जा की तरफ आगे बढ़ना है, हरित भविष्य को अचीव करना है, तो सभी की सहभागिता होनी होगी। और ऐसे में अभी हाल में ही जिस तरीके से भारत में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और यूएन सेक्रेटरी जनरल ने एक ज्वाइंट मिशन लॉन्च किया था, life mission, life style for environment, पर्यावरण के साथ सद्भाव पूर्ण जीवन शैली, आज के समय पे ये बहुत ज़्यादा रिलेवेंट हो जा रही है। जिस तरीके से कंज्यूमरिज्म की भावना दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है, विशेष तौर पर जब बात आती है अनियंत्रित इसकी जब गति होती है डेवलप्ड कंट्रीज में, तो इससे जो इमिशन होता है वो और ज़्यादा बढ़ रहा है। और अब जब बात आएगी कि हमको हरित ऊर्जा की तरफ बढ़ना है, अपना जो प्लेनेट है उसको क्लीन अप करने की दिशा में करना होगा, तो सभी को इसमें सपोर्ट करना होगा। और अब चूंकि ये काफ़ी समस्या वाला बिंदु हो जाता है, क्योंकि जब ऐसे सम्मेलन होते हैं, कोप जैसे महत्व सम्मेलन, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी जैसे महत्वपूर्ण सम्मेलन जब होते हैं, तो ज़्यादातर जो वक्त है वो इसी विषयों पर डिस्कस करने पर नष्ट हो जाता है कि कोयला अथवा जो फॉसिल फ्यूल्स हैं उनके इस्तेमाल के प्रश्नों पर ही ज़्यादातर समय नष्ट हो जाता है। बल्कि ज़रूरत इस बात की है कि ज़्यादा समय देना चाहिए कि क्लाइमेट रेजिलिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर किस तरीके से इसका निर्माण किया जाए, साथ-साथ में अधिक निवेश की तरफ ध्यान देना होगा जिससे कि ग्रीन एनर्जी अथवा क्लीन एनर्जी आए, इनोवेशन पर ध्यान देना होगा, साथ ही साथ में वैकल्पिक जो तकनीक है जिससे इमिशन को कम किया जाए, इस पर और ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है। आज के हिंदू के आर्टिकल में इतना ही। अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।